हाँ जी, क्या हाल चाल है भाई? आप सब लोगों के होप सो आप सब लोग अच्छे होंगे। सभी लोगों को जो मेरे वीडियोस देखते हैं उन सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार है। बहुत टाइम हो गया मेरे भाई, आ, मैं आप लोगों को वीडियोस नहीं करके दे पा रहा था अपने चैनल से। कुछ अपने सेटलमेंट के चक्कर में लगे हुए थे कि थोड़ा सा सेटिंग कर ले अपना, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मैं कुछ अननेसेसरी वीडियोस आप लोग के लिए नहीं लेकर आता, तो उसकी वजह से वीडियोस टॉपिक बहुत सारे थे बट अनफॉर्चुनेटली मैं नहीं कर पा रहा था क्योंकि मैं कुछ लगा हुआ था सेल्फ के आम, कह सकते हैं डेवलपमेंट में। तो भाई फाइनली जो आज की वीडियो आई है आप सभी के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियोस है। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो मैंने सेल्फ के लाइफ में एक्सपीरियंस किया मैं वही चीज़ इस वीडियो में बताऊंगा आपको। और जो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, आपको थंबनेल देखकर आइडिया हो जाएगा कि ये वीडियो कितना इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो का मेरा एक ही मकसद है, जैसे मैंने दो पैसे बचाए हैं आप सभी के भी दो चार पैसे बच जाएं। तो भाई जो इस वीडियो का थंबनेल है कि Dependent Visa ज़ीरो रुपये लगाकर आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। ज़ीरो रुपये मतलब agent fees zero. It means आप सेल्फ से Dependent Visa, कोई भी Dependent Visa कर सकते हो अप्लाई, चाहे वो student Dependent Visa हो, चाहे वो स्किल्ड वर्कर Dependent Visa हो, कोई भी वीज़ा है जो सेम प्रोसेस फॉलो करता है इंग्लैंड आने के लिए। तो मैंने अपने केस के लिए जो चीज़ें अप्लाई की थी वही चीज़ें, क्योंकि मैंने अपना डिपेंडेंट का वीज़ा सेल्फ अप्लाई किया है तो उनका वीज़ा आ गया है। ये मेरा मोटिव है ये वीडियो बनाने का, ठीक है। मैंने सेल्फ ही किया था। एक वीडियो मैं और आपको दूंगा जो सेल्फ के लिए स्किल्ड वर्कर वीज़ा कैसे अप्लाई करते हैं। भाई साहब एजेंट लोग बहुत पैसे लेते हैं कोई भी चीज़ करने के लिए। आपको कुछ रिक्वायरमेंट होती हैं चीज़ों की, अगर आपके पास वो सारी चीज़ें हैं तो वीज़ा आप खुद फाइल कर सकते हो, कोई एडवोकेट किसी की ज़रूरत नहीं होती है। बाकायदा आपको स्टेप बाय स्टेप आपको यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस भी मिल जाएंगे। और एक वीडियो जो मैं आज आपको दे रहा हूँ, इस वीडियो के थ्रू भी आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिल सकता है। तो हम सीधा ही पॉइंट की बात करते हैं, जिसमें मैं आपको आज बताने वाला हूं कि Dependent Visa अप्लाई करने के लिए आपको कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, और कितना आपको खर्चा हो सकता है एक Dependent Visa अप्लाई करने के लिए, ठीक है जी। हाँ तो गाइज़ अब जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अभी हम आ गए हैं गूगल के ऊपर, जहाँ पे हम सर्च करेंगे अभी G O V dot U K और उसके बाद देखिए आप आ गए हैं आपके ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, जहाँ पे हम अभी सर्च करेंगे हेल्थ एंड केयर वीज़ा, ठीक है। तो ये मैं आपको वीज़ा करने का प्रोसेस प्रॉपर बता रहा हूँ ऑनलाइन।
यहाँ पे आप आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे health and care worker visa का लिंक खोलेंगे, जहाँ पे आपको फुल डिटेल दिया रहता है उसका, कहाँ पे क्या कैसे करना है, किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, क्या चीज़ चाहिए क्या चीज़ नहीं चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग आप देख सकते हो यहाँ पे। तो आप लोग जैसे ही इस लिंक पे आओगे, यहाँ पे आप फाइंड आउट करोगे योर पार्टनर एंड चिल्ड्रन का ऑप्शन, जिस पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको आपके पार्टनर और बच्चों के लिए जो भी रिक्वायरमेंट चीज़ें होंगी वो आपको दिखाएंगे, आपको ईजिली ऑनलाइन आप एक्सेस कर सकते हो इस चीज़ का, ठीक है। एंड then उसके बाद ऑप्शन आएगा आपको कि आपने इनसाइड से करना है कि आउटसाइड से करना है, ठीक है। तो हमने आउटसाइड से अप्लाई करना है, वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा एक ऑप्शन कि हमने आउटसाइड से अप्लाई करना है तो कैसे कर सकते हैं, ठीक है। उस लिंक पे हम अगर अभी जाकर क्लिक करेंगे तो उस पर क्लिक करते ही आपको नेक्स्ट पे ले जाएगा, जहाँ से हम आपको आगे बताते हैं। तो हम अभी देख रहे हैं लिंक पे क्लिक किया हमने आउटसाइड से अप्लाई करने के लिए। जब आप वहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे आपको बटन मिलेगा अप्लाई नाउ का, जिस पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको ले जाएगा बिगनिंग पे, जहाँ पे लिखा है where are you planning to live, अपने अकॉर्डिंग वो आप सेलेक्ट कर लोगे। देन आप कंटिन्यू करोगे, do you have current EU Swiss passport, आपने नो कर देना है। देन आगे जाना है, आप कौन से कंट्री में अपना बायोमेट्रिक प्रोवाइड करोगे वो आपको डिटेल भरना है सबसे पहले, जैसे मैं इंडिया का भर रहा हूँ। देन आपने आपको वो क्वेश्चन पूछेगा कि आपको क्या आइडेंटिफाइबल है आपका लोकेशन जहाँ पे आपने अपना बायोमेट्रिक जमा करना है। अगर आपने वो सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद जब
जब उसको क्लिक करोगे तो आपको वहाँ पे रिक्वायरमेंट चीज़ें ज़रूरी दिखाएगा कि आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए, जैसे सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप और जो भी चीज़ें यहाँ पे आपको हर एक चीज़ क्लियरली मेंशन होता है, ठीक है। उसके बाद आप अप्लाई नाउ पे क्लिक कर दोगे। यहाँ से आपको साइन अप करना होगा आगे जाकर आपको आपका ईमेल आईडी यूज़ करके, और आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा जो कि आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं।
हाँ जी, तो अभी हम आ गए हैं रियल एग्जांपल के साथ, जहाँ कि आप देख सकते हैं एक मेरा ये भरा हुआ application फॉर्म है जो मैं आपको फॉर एग्जांपल दे रहा हूँ। यहाँ पे प्राइवेसी पर्पज़ से मैंने जो मेन पर्सनल डिटेल्स हैं वो सारे हाइड किए हुए हैं, बाकी आपको अपने डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करने रहेंगे। तो भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपको वीडियो पसंद आता है, आपके लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ब्रो इन यूके। आप मेरे को इंस्टाग्राम फेसबुक के ऊपर भी सेम नाम से रीच आउट कर सकते हैं। विवेक कुमार नाम से आपको आईडी मिल जाएगा फेसबुक के ऊपर, Vivek UK dot zero one से इंस्टाग्राम पे। तो भाई वीडियो को हम आगे शुरू करेंगे, लाइक कर देना प्लीज़ अगर आपको पसंद आता है चीज़। तो इसमें आप देख सकते हैं आपको सबसे पहला नंबर देख रहा है एप्लीकेंट का नाम, unique number, passport number, date of birth, gender, ये each and everything, CoS number, total fees, submission method जो मैंने यूज़ किया है वो, और आपको कॉन्टैक्ट जो ईमेल है, कॉन्टैक्ट लैंग्वेज आप कौन सा ले सकते हैं, ईच एंड एवरीथिंग अगर आप देख रहे हैं तो ये आपको सब कुछ दिख रहा है। ये सब चीज़ें आपको फ्रंट पे दिख रहा है क्योंकि ये भरा हुआ एप्लीकेशन फॉर्म है, क्योंकि ये मैंने आपके लिए इसलिए लगाया है कि आप कहीं पे गलती ना करें। तो आपका जो मेन स्टेप स्टार्ट होएगा वो अभी थोड़ी देर में आगे चलता है।
तो जैसा ही मैंने आप पहले बताया था, जो आपको मोबाइल पे करके दिखा रहा था, वहाँ के बाद आपको फर्स्ट स्टेप आता है जहाँ पे आपकी पर्सनल डिटेल पूछी जाती है जिसे आप ज्वाइन करने वाले होते हैं, ठीक है। तो जब आप स्टार्ट करने वाले जाओगे ना, तो वहाँ पे आपको वीज़ा का सबसे पहला पॉइंट होता है कि आपने वीज़ा का टाइप चूज़ करना है, जिसके अंदर आपने पार्टनर वीज़ा का ऑप्शन चूज़ करना है क्योंकि आप पार्टनर को ज्वाइन करने वाले होते हैं, ठीक है जी। और इसकी जो फ़ीस वगैरह लगती है वो टाइम टू टाइम चेंज करती रहती है, तो आप इसके लिए वरी ना करें क्योंकि जो पाउंड की वैल्यू होती है उसके हिसाब से ही ये आपका फ़ीस लगता है। दूसरी चीज़ आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग रखनी है कि आपको आपके एप्लीकेंट का यूएन नंबर वगैरह पता होना चाहिए, कॉस्ट नंबर ये सब आपके पास होना चाहिए। तो हम शुरू करते हैं, जिसमें आप देख रहे हैं कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन उस आदमी का आपको डालना है पहले जिसे आप ज्वाइन करने वाले होंगे, इधर वो हस्बैंड है वाइफ है, तो उसका full detail, name, given name, family name, जो फैमिली नेम और गिवन नेम है, given name normal first name लिखना है, फैमिली नेम आपका उसका लास्ट नेम होएगा, ठीक है जी। वो ट्रैवल आप करने जा रहे हो उस आदमी का नाम आ जाएगा जिसको आप ज्वाइन करने वाले हो, ठीक है। इसमें मेरे नेम, मेरा नाम आ रहा है हर जगह पे क्योंकि ये मेरी वाइफ की तरफ से इधर को आने का है, ठीक है जी। तो ये सारे डिटेल आप देख रहे हो, ये बहुत बेसिक है, इसमें मैं कुछ बताने लायक मुझे लग नहीं रहा। जहाँ पे कॉम्प्लिकेट लगेगा क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड, वहाँ पे मैं आपको आंसर्स करूँगा, ठीक है। वो भी आंसर्स मैंने ऑलरेडी किए हुए हैं, आप ये पूरा वीडियो बार-बार रोक के देख सकते हैं, समझ सकते हैं। मैंने इसलिए एक वीडियो फॉर्म में आपको दिया है ये कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, जब मर्जी आप चेक कर सकते हो। तो जहाँ पे आप ये देख सकते हो, ये मेरी फुल जस्ट बेसिक डिटेल्स है, मेरे पासपोर्ट का नंबर, ठीक है, और ट्रैवलिंग टू द UK मेरा नाम है, ठीक है, नेशनैलिटी है, और जो डॉक्यूमेंट ट्रैवल करने वाली होती है वो हमारे पास पासपोर्ट होती है, वो आपको पता है, तो उसका नंबर आपके पास रहता है। नॉर्मल सी बात है, जिसे आप ज्वाइन करने वाले होगे उसका आपके पास कॉस्ट नंबर, उसका पासपोर्ट डिटेल्स, कंपनी में कहाँ पे काम करता है, जो कॉस्ट नंबर होता है उसके ऊपर फुल डिटेल्स आपकी मेंशन होती है जो इस एप्लीकेशन में आपको यूज़ करना होता है, ठीक है जी। तो देखिए आप यहाँ पे आप चेक कर पा रहे हैं विच वीज़ा, जो आपका डिपेंडेंट होता है, मतलब जो आपका मेन एप्लीकेंट होता है वो किस वीज़ा पे है, वो उसका क्वेश्चन का आंसर है कि अप्लाइंग फॉर बीइंग ग्रांटेड, वो स्किल्ड वर्कर पे होता है, वो चाहे स्किल्ड वर्कर कोई भी हो सकता है। स्किल्ड वर्कर में हम आते हैं शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में, ठीक है, जो हेल्थ केयर वीज़ा होता है। देन आपको क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्या आपको आपके एप्लीकेंट का, जो मेन एप्लीकेंट है जो अब्रॉड में रह रहा है, उसका यूएन नंबर है, जो उसने एप्लीकेशन किया होता है उसका एक यूएन नंबर जनरेट हुआ रहता है, तो आपने येस करना है। फिर वो उसके एप्लीकेशन का नंबर यहाँ पे आपने फिलअप करना है, क्योंकि आपका एप्लीकेशन उसके एप्लीकेशन के साथ ज्वाइंट हो जाता है। अब आप देख पा रहे हैं उसका स्पॉन्सरशिप लाइसेंस नंबर है, वो आपको उस पर लिखा रहता है कॉस्ट के ऊपर, शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में आता है कि नहीं आता है वो आपको डिपेंड करेगा आपके जॉब के ऊपर। देन आपका सर्टिफिकेट लाइसेंस नंबर, उसका जो भी होएगा रेफरेंस नंबर, दो नंबर होते हैं उसके ऊपर, वो लिखा रहता है बाकायदा, आपको वो समझ लग जाएगा। Then what is the length of Vivek Kumar certificate of sponsorship, मतलब वो उसका लेंथ कितने टाइम का है। कईयों का होता है थ्री इयर्स का, टू इयर्स का, तो उसके लिए आपको थ्री इयर्स सेलेक्ट करना है, अगर तीन साल से ज़्यादा का है तो more than three years select कर देना है।
तो इस तरह से आपको सेलेक्ट करते जाना है। आगे बहुत बहुत ही सिंपल होता है अप्लाई करना। मैंने आपको इसलिए इस पे डाला है क्योंकि यहाँ से आप कैसे भी एक जिसको कुछ नहीं पता ना वो भी कर सकता है। आपको किसी को पंजाब में बहुत ही काम ख़राब है, बहुत सारा पैसा देना पड़ता है लोगों को अपना वीज़ा फाइल कराने के लिए, क्योंकि मेरे सेल्फ के भी बहुत पैसे लग गए थे जब मैं स्टूडेंट वीज़ा पे आया था। बट मैंने अपना स्किल्ड वर्कर भी खुद किया और अपने वाइफ के लिए भी ये खुद किया Dependent visa, तो इसलिए मैं आप सभी को गाइड कर पा रहा हूँ। ठीक है जी। तो ये आपका जो है इसमें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ रहा है, has Vivek Kumar sponsor agree to certify your maintenance on their certificate of sponsorship. तो येस करना है। अगर आपके हस्बैंड या वाइफ की कंपनी ने एग्री किया हुआ है तो उसको आपने येस कर देना है। ठीक है। तो ये जो चीज़ें मैं आगे आपको ऐसे निकाल रहा हूँ, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके, यहाँ पे बहुत बेसिक बेसिक से चीज़ें पूछ रखी हैं। ठीक है जी। तो जो एप्लीकेशन नंबर आपका सात नंबर पेज से स्टार्ट होता है, वहाँ के आगे लगभग फर्दर सारा नो आंसर्स होता है। आप वीडियो को रोक रोक कर देख सकते हैं जहाँ पे भी आपको डाउट लगे। तो भाई इस तरह से आपका एप्लीकेशन नंबर भर के तैयार हो जाता है और आप इसको सबमिट कर देते हो। 10 से 12 दिन के अंदर नॉर्मली आ जाता है रिजल्ट। तो ये था आपके भाई का वीडियो। अगर आपको पसंद आता है तो please do subscribe my channel, hit the like button and आगे की वीडियो के लिए press the bell icon. Bye bye, see you.